जैशिव शंकर दोस्तों आपका एपार फिर से स्वागत है हमारे वशीकरण के यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रही हूँ अगोरी वशीकरण मंत्र इस मंत्र से आपकी जो भी समस्या है उसे सौर्व करने में उसका हल निकालने में आपको बेहत मदद मिलेगी दोस्तों तो सबसे पहले आप ये समझ लें कि ये जो अगोरी वशीकरण मंत्र है ये बहुत ही जादा प्रचेंड होता है इसमें आपकी जो शक्तियां है वो बहुत बढ़ जाती हैं तो अगर आप इसे गलत तरीके से इस्तमाल करेंगे तो इसका असर आपके उपर भी होता है आपके जीवन में भी परेशानियां आ सकती हैं इसलिए इसे सच्चे तरीके से सच्चे जो भी आपका मतलब इरादा है वो सच्चा होना चाहिए तभी आप इसका इस्तमाल करें किसी पर भी गलत इरादे के साथ इसका उप्योग ना करें दोस्तों अगोरी वशी करन मंतर से आपकी जिन्दगी में जो भी समस्या है उसे आप दूर कर सकते हैं तो अब मैं आपको बताती हूँ कि इसे करने का तरीका क्या है तो दोस्तों सबसे पहली चीज तो ये है कि आपको इसका उप्योग सिर्फ और सिर्फ रात की समय करना है आपको पहले इसे सिद्ध करना होगा जब ये मंतर सिद्ध हो जाएगा उसके बाद आप इसे उप्योग कर सकते हैं किसी भी महिला पर, किसी भी लड़की पर आपके प्रेमी पर या फिर आपके पती पर किसी पर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं इसे सिद्ध करने का जो तरीका है वो भी मैं आपको बता देती हूँ बहुत ही आसान है आपको अपने घर में एकांत स्थान पे बैठना है मतलब आकेले में बैठना है जहाँ पर कोई भी आपको टोकने वाला ना हो अब आपको उत्तर दिशा में मुख कर लेना है और उसके बाद आपको बोलना है यहाँ पर मंतर में अमुख शब्ध है अमुख की जगे पर आपको अपनी प्रेमिका का नाम बोलना है प्रेमिका प्रेमी जिसको भी आप अपनी जिंदगी में लाना चाहते हैं उसका नाम आपको बोलना है अमुक की जगे पर और इस तरह से आपको इस मंतर का उच्चारण एक माला रोज करना है साथ दिनों तक तो ये मंतर आपका पूरी तरह से सिद्ध हो जाएगा और उसके बाद दोस्तों आप जब अपने प्रेमिका के घर के बाहर से निकलें तो आप घर पर ही इसे एक माला करके और फिर जाएं और उनके घर की तरफ देखते हुए फूक मार दें दोस्तों यकीन मानिये कि इस मंतर के द्वारा आप अपनी प्रेमिका को अपनी तरफ आकरशित कर सकते हैं उन्हें अपने वर्ष में कर सकते हैं वो आपकी तरफ खिची चली आएंगी और आपकी जिन्दगी में जिस प्यार की कमी है वो प्यार पूरी तरह से आजाएगा तो आप इसे आजमाईए इसे करके देखिए क्योंकि ये जरूर आपके लिए काम करेगा अगर आपको कोई परिशानी है कोई समस्या है दोस्तों तो आप इसे हमें कॉल करके हमसे भी करवा सकते हैं हमारा नंबर आपको वीडियो के टाइटल में मिल जाएगा तो दोस्तों आप हमें कॉल करके अपनी समस्या बताएं और उसका समधान हम आपको जरूर देंगे एक और चीज जो मैं आपको कहना चाहूँगी कि आप अपना नंबर या अपनी समस्या को कमेंट बॉक्स में बिलकुल न लिखें कमेंट बॉक्स में जो नंबर लिखे रहते हैं उन पर कॉल भी बिलकुल न करें कोई भी समस्या है सिर्फ और सिर्फ हमें कॉल करें धन्यवाद दोस्तों